लमसकार दोस्तो आज हम जानेंगे सरक और पुल के बारे में इससे पहले इससे आगे जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें तो दोस्तो लापडवाही बिना पुल और पुलिया के बन गई शरके पटना हिंदुस्तान भीड़ो गाउं में सरके तो पनी सरकों का है अब ग्रामिर काड़ विभाक ने अब सम्वान्दनों से ऐसे छूटे हुए पूलों को निर्मान करने का लच्छताय किया है पिछले दिनों PMCGSY की समिच्छा की गई उच्छे तरिये समिच्छा के पाया गया की राज्य के कई ऐसे सरके हैं जिनमें पूल का निर्मान नहीं हो सका इसका निर्मान नहीं होने से सरक का उपयोग नहीं हो पा रहा है विसक्य वर्सात की अबधी में तो ऐसे सरकों को कोई काम के नहीं रह जाती लोगों को चर्चरी की पूलों से काम चलाना पड़ता है लाखोर उपय खर्च होने के बावजूद भी सरक का उपयोग नहीं होने के विभाग ने गमिरता से लिया है हाला कि विभाग की और से सभी कार पर अभियांताओं के पदर भेजा गया है इसके कहा गया है कि ऐसे सरकों की पहचान की जाये जिसमें पूल पुलिया नहीं बन सकी है डी वी जवार ऐसी सरकों की सुची आने के बाद उसका एस्टेमेंट बनाया जाएगा इन पूलों के निर्मान पर क्या खर्च होगा इसके आकल के बाद उसे पर काम शुरू कर चुकी सरके बन चुकी है और पूल पुलिया का निर्मान अधुडा रह गया है ऐसे में इसके निर्मान पर खर्च होने वाले 7% राशी राज सरकार को वहन करनी होगी भी वहागिये अधिकारी के अनुसार राज में ऐसे सरके संख्या सेक्रों में हो सकती है दच्छिन बिहार की अपेच्छा में ऐसे सरके की संख्या उत्तर बिहार और अधिक वैसे अस्थल निरच्छन के बाद कारेपाल अभियनताओं की और से तयार रिपोर्ट के बाद वास्तविक्ता की जानकारी मिलेगी